अगला प्रश्न मुझसे पूछा है किसी ने लंदन से, how to deal with criticism. Good question, and personally I think that ignorance is the only remedy. Just ignore, what else you can do. इससे ज़्यादा और आप क्या कर सकते हैं? पहली बात तो प्ले स्मार्ट, विचार करिए आलोचना किसकी होती है? जो उन्नति के मार्ग पर आगे बढ़ रहा है उसी की आलोचना होती है। आलोचना हो रही है आपकी तो आत्मचिंतन करके देखिए, हो सकता है कोई सकारात्मक कारण हो, हो सकता है आपकी उपलब्धि के कारण कुछ लोगों की ईर्ष्या, कुछ लोगों की असूया ही उनसे आलोचना करा रही हो। और मुझे लगता है आलोचना स्वस्थ भी होती है। कभी-कभी आलोचना, Criticism आपको, आ, आपको एक रास्ता देता है अपने आप को और आ, सुधारने का, अपने आप को और निखारने का। मुझे ऐसे लगता है अगर आप अपने प्रति ईमानदार हैं तो आलोचना कहीं से भी अस्वस्थ नहीं है। आलोचना से डरने का कोई कारण नहीं है। आलोचना तो आपको और सुघड़ बनाती है। कभी-कभी ऐसा होता है कि बहुत अपने लोग आपकी कमी नहीं बता पाते, बहुत जो आपके अपने हैं कभी-कभी वो आपकी कमी नहीं बता पाते, और कमी को जानना बहुत आवश्यक है। जैसे अपनी आंखों से सारी दुनिया को देखा जा सकता है पर खुद को देखने के लिए दर्पण की आवश्यकता होती है, ऐसे ही मुझे लगता है कि आलोचना भी अच्छी है। हमारे कबीर जी तो कहते हैं निंदक नीरे राखिए आंगन कुटी छवाए, कि आलोचना करने वाले को सदा अपने पास रखना चाहिए, अपने साथ रखना चाहिए। और कौन है जो शीर्ष पर पहुंचा हो बिना आलोचना के? ये तो, ये तो वो खुरदरा पत्थर है जिस पर घिसी जाती है जब जीवन की लकड़ी तो सुगंध प्रकट होती है, सुवास प्रकट होती है। आ, कितनी, आ, आ, कितनी बातें हम जैसे लोगों को आ, सुनना पड़ता है, बिना ही कारण बिना ही वजह सुनना पड़ता है, पर बड़ी प्रसन्नता है। और एक और बात, अब मुझे ऐसे लगता है कि जब दूर सितारे पर कोई पहुंच नहीं पाता तो उसकी तरफ उंगली उठा देता है। उंगली उठा देना आसान है। बहुत सारे कारण मिल जाएंगे आपको कि आलोचना अच्छी है, आलोचना स्वस्थ है, रहने दीजिए इसे। थोड़ी सी आलोचना होनी चाहिए आपकी, घबराइए मत। And always always make it और टेक it as an opportunity. और सुंदर बना सकते हैं आप अपने आप को आलोचना का आश्रय लेकर भी। धन्यवाद।